नमस्कार दोस्तों, मैं पानी पी लूं क्योंकि कई लोगों को पानी हजम नहीं हो रहा है। जय श्री राम, स्वागत है आपका एक बहुत बड़े महा कवरेज पर। सोमवार से लेकर आने वाला जो महीना साल होने वाला है वो किस तरीके से रहने वाला है, एक कंप्लीट स्टडी मैं आपके लिए लेके आया हूं। जरूर इस वीडियो को देखिएगा और इस वीडियो के बाद आप अपनी राय भी हमें जरूर बता सकते हैं कि आपके हिसाब से क्या है, कैसे है और क्या होना चाहिए था और क्या हो रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि Exit Poll क्या बता रहे हैं, Exit Poll के हिसाब से किसकी सरकार बनने वाली है, क्योंकि इंडियन मार्केट में अगर आप काम करते हो तो आपको सबसे बड़ी बात ये पता होनी चाहिए कि जितने प्रोजेक्ट थे, जितने सारे पीएसयू सेक्टर्स थे, उन सबको बढ़ाने वाला सरकार अगर फिर से वापस आता है तो आप मालामाल हो सकते हो। और सोमवार के लिए आप तैयारी अभी से कर लो, क्योंकि आने वाला समय कितना बड़ा आपको पैसा बना के दे सकता है वो आप भी नहीं जानते हो। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि Exit Poll के हिसाब से क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। तो देखो ओवरऑल मैं आपको थोड़ा-थोड़ा ना स्टेप बाय स्टेप चीज़ें भी बताऊंगा और साथ ही साथ में हम लोग पिछली बार की सरकार कब बनी थी, कैसे बनी थी, उस समय निफ्टी कितना मूव किया था कितना नहीं, उसके ऊपर भी हम डिस्कशन करेंगे। बट सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ क्या समझना है, इंपॉर्टेंट चीज़ ये समझना है कि इस बार के Exit Poll भी सेम आंकड़े दिखा रहे हैं, दो दो हज़ार उन्नीस में दिखाए थे। अभी जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है एक्सिस माई इंडिया और चाणक्य का Exit Poll धीरे धीरे आ रहा है, बट ओवरऑल आप ये मान के चलो कि बीजेपी कहीं ना कहीं 320 से लेके 350 सीट के, एनडीए जो है 320 से लेके 350 सीट तक आके टिक रही है, जो कि एक स्टेबल गवर्नमेंट को फॉर्म करने के लिए बहुत ज़्यादा सीट है। हमारा टारगेट कितना है कि 272 सीट अगर मिल जाती है कि स्टेबल गवर्नमेंट का फॉर्मेशन हो जाता है। इस बार बीजेपी ने कई अच्छी अच्छी चीज़ों की है, जैसे अगर आप साउथ एरिया में देखेंगे तो वहाँ भी उनको कुछ अच्छी अच्छी सीटें मिल रही है, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि जो बिहार में दो चार सीटें कटी हैं वो यहाँ पर जाके ओवरलैप हो रही हैं, बराबर कर ले रही हैं। तो अगर आप देखोगे तो मेजर डेंट कहीं से नहीं लगा है। मेजर डेंट ना लगने की वजह से हम फिर ये अनुमान लगा सकते हैं कि पिछली बार की तरह बीजेपी फिर से 350 से लेकर 360 के आंकड़े में आ सकती है, यानी आपके पीएम नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के लिए तैयारी कर चुके हैं। अब इसका इंपैक्ट क्या होगा और इस इंपैक्ट को हम कैसे समझेंगे अपने ट्रेडिंग पे, सबसे पहली बात आपको मैं बता दे रहा हूं दोस्तों, जितने भी पीएसयू स्टॉक्स हैं या जितने भी ऐसे स्टॉक्स हैं जिनमें आप अडानी अंबानी नाम सुनते आए हो, या दूसरी चीज जिन स्टॉकों के पीछे बहुत सारी कंट्रोवर्सीज हुई हैं, एलआईसी हो गई या जितने भी अलग-अलग तरीके से स्टॉक है, ये सारे स्टॉक अब रैपिड ग्रो करेंगे, क्योंकि सरकारी जो प्रोजेक्ट्स थे, जो आ, सरकार इनके लिए काम कर रही थी, वो फिर से एक्सेलरेट करेगी। दूसरी चीज, जितने भी सोलर, ईवी, वेपन्स, इन सब वाले प्रोजेक्ट्स थे जिसके ऊपर हम लोगों ने डिस्कशन किया था, वो भी बहुत तेज बढ़ेंगे। लेकिन हमें ये चीज़ समझना पड़ेगा कि अगर बीजेपी गवर्नमेंट आती है तो हमारे निफ्टी के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, क्योंकि एज अ ट्रेडर हमें एक स्ट्रेटजी बनानी चाहिए और क्या स्ट्रेटजी रहेगी उसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। सबसे पहले हम लोग कुछ काम कर लेते हैं, यहां पर आ जाते हैं अपने ट्रेडिंग व्यू पे।
और यहाँ पर एक प्यारा सा निफ्टी का चार्ट लगा लेते हैं। निफ्टी के चार्ट को हम एनालाइज करेंगे फुल फ्रेम में और हम यहाँ पर सारे इंडिकेटर्स को बंद कर देंगे और हम चल चलेंगे सिंपल डे वाइज चार्ट पे और हम सिंपल वे में चलेंगे 2019 में। ठीक है, 2019 कौन सा साल है? 2019 वो साल है जब चुनाव हुआ था और मोदी गवर्नमेंट या बीजेपी कह लो पावर में आई थी। हम चलेंगे ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई को, क्योंकि 23 मई 2019 को यहाँ पर रिजल्ट अनाउंस हुआ था। थोड़ा और पीछे चलना है हमें, थोड़ा सा और पीछे चलना है। आ, ये रहा अप्रैल, मार्च, अप्रैल और ये रहा मई। ठीक है, इसको थोड़ा सा मैं जूम आउट करूंगा। ये रहा अपना 23 मई का डेट। आप 23 मई के इस कैंडल को ध्यानपूर्वक देखिए, ये वो कैंडल है जब हमारा 2019 का Election हुआ था और 2019 के Election के समय ये कैंडल बनी थी। और इस कैंडल का डेट याद रखिए ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई 2019। एक बार मैं फिर से चेक कर ले रहा हूं, कहीं मुझसे कोई गलती तो नहीं हो रही है। 23 मई 2019 बिल्कुल सही है। अब इस दिन क्या हुआ था मैं आपको सिंपल बात बताता हूं। देखिए, Exit Poll ने जो एनडीए गवर्नमेंट, एनडीए को टोटल 290 से लेके 330 सीट बोला था। Exit Poll बोल रहा था कि 290 से लेके 330 सीट बीजेपी की आएगी और उस दौरान मार्केट क्या था, साइडवेज टू हॉल्ट इस बेसिस पर चल रहा था। उसके बाद जब मार्केट एग्जैक्ट रिजल्ट वाले डेट पर खुला तो यहां पर मार्केट के अंदर क्या होता है, सबसे पहले मार्केट 1.5% गैप अप उठता है। ध्यान दीजिएगा, 1.5% मार्केट गैप अप ओपन हो रहा है। It means कि अगर आपको Monday को काम करना है तो सबसे पहला पॉइंट आप लोग एक बार कमेंट में मेरे साथ लिखते जाओगे, Monday को हमारा मार्केट ओपन होगा और 4 तारीख को हमारा रिजल्ट आने वाला है। तो Monday यानी थर्ड ऑफ जून के दिन हम यहां पर बीटीएसटी काम कर सकते हैं। देखिए कर सकते हैं, लेकिन नेकेड नहीं करेंगे। जैसा मैंने आपको कल वाली वीडियो बनाया है, हम यहाँ पर फ्यूचर खरीदेंगे और ओटीएम पुट को खरीदेंगे, सो that हमारा जो लॉस होगा वो बियरेबल होगा और जो प्रॉफिट होगा वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होगा। यानी डेढ़ परसेंट का मार्केट गैप अप दिया था अगले दिन जब मार्केट के अंदर ये बात पता चली कि आज रिजल्ट आने वाला है, और डेढ़ परसेंट मार्केट ओपन होते ही होते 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 2.59% तक निफ्टी सेम डे में चढ़ गया था। यानी एक दिन में 2.59% निफ्टी चढ़ा। कैसे, मैं आपको समझाता हूं। मार्केट ओपन हुआ डेढ़ परसेंट एंड then खिंचते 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 मार्केट 2.59% तक चढ़ा। उसके बाद मार्केट फॉल होता है, मार्केट फॉल होते ही आ जाता है minus three point three seven percent तक। यानी सोचो मार्केट खुलता है डेढ़ परसेंट, ऊपर जाता है ढाई परसेंट तक। उसके बाद जब पता चल जाता है कि बीजेपी गवर्नमेंट फॉर्म्ड हो गई है, बीजेपी गवर्नमेंट आ गई है, हाव हल्ला तो थी ही बीजेपी गवर्नमेंट की, इस बार थोड़ा मार्केट देखना ज्यादा जरूरी है क्योंकि इस बार बीजेपी का डंका नहीं बजा था। अब ये किस चैनल का बात है उस आप समझ गए होंगे, लेकिन इस बार जब बीजेपी इस तरीके की जीत हासिल करेगी तो मुझे नहीं लगता कि नेगेटिव फैक्टर आपको देखने को मिलेंगे। बट बट हम डेटा के हिसाब से काम करते हैं, अगर डेटा हमें कुछ शो कर रहा है तो उसकी रिस्पेक्ट करते हैं। मतलब रिजल्ट के दिन मार्केट ढाई परसेंट ऊपर, शुरुआत से साढ़े तीन परसेंट नीचे और minus zero point five nine percent पर क्लोजिंग। आप समझो, आप समझो कितनी बड़ी बात है कि एक दिन में मार्केट ढाई परसेंट ऊपर, साढ़े तीन परसेंट नीचे और पॉइंट फाइव परसेंट पर क्लोजिंग। ये है Election के एक दिन के बारे में। उसके बाद आप देखोगे Election के पिछले कुछ हफ्तों में मार्केट वन वे Rally किया। इसका मतलब कि जब भी स्टेबल गवर्नमेंट आ रही है तो एक अच्छा सुनहरा मौका है। हम स्टॉक में भी Rally देखते हैं, हम इंडेक्स में भी Rally देखते हैं, हम इंडेक्स के हिसाब से स्टॉक के हिसाब से काम कर सकते हैं। उसके बाद जब मार्केट एक निश्चित काल के लिए ऊपर जाता है तो थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आती है एंड then market धीरे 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 करके लॉन्ग रन में अच्छा खासा कमाई करके आपको दे देता है। सो, अब प्लान क्या रहेगा, हमारी स्ट्रेटजी क्या रहेगी, उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आप देखोगे कि मार्केट ने जो 23 मई का रिजल्ट है उसके पहले मार्केट ने एक यहां पर इनडिसीजिव या डोजी कैंडल का फॉर्मेशन किया। अब इनडिसीजिव या डोजी कैंडल तब बनता है दोस्तों जब मार्केट के अंदर स्पेक्युलेशंस हो कि किसकी सरकार आने वाली, किसकी सरकार नहीं आने वाली, क्योंकि एग्जिट पोल तो तब भी चलते थे और ये एग्जिट पोल का ही मूवमेंट आप यहां पर देख रहे हो। यानी Exit Poll और हमारा रिजल्ट इस बार बहुत करीब है क्योंकि इस बार हमारे मार्केट के अंदर छुट्टियां हैं और तीन तारीख को मार्केट खुलेगा और अगले दिन जस्ट हमारा मार्केट के अंदर रिजल्ट आने वाला है। तो ये इनडिसिसिव कैंडल इस बार आपको देखने को नहीं मिलेगा। याद रखिए कि तीन तारीख और चार तारीख ये दोनों हमारे लिए एक बुलिश साइन क्रिएट कर रहे हैं। अगर अगर इस बार भी बीजेपी जो है एग्जैक्टली इस तरीके से काम करती है जैसे 350 प्लस सीट पाती है तो। अब मैं थोड़ा आपको एक आंकड़ा और दे देता हूं सो that आपको थोड़ा और मजा आएगा। थोड़े आंकड़ों पर ध्यान दीजिए और वीडियो के अंदर कमेंट जरूर करना, आज चोरी मत करना, आज कमेंट पे कमेंट करते रहना। देखो पिछली बार का कुछ डेटा मैं आपको यहां पर दे देता हूं। आ, पिछली बार का डेटा क्या क्या है मैं आपको बता देता हूं। पिछली बार एनडीए की सरकार जब बनी थी, एक्चुअल जब बना था 2019 में, तो टोटल तीन सौ तिरपन सीट एनडीए को मिला हुआ था और उसमें से स्टैंड अलोन अगर बीजेपी की बात करें तो बीजेपी को 303 सीट मिली हुई थी। तो अगर इस बार ये आंकड़ा पार कर जाता है तो सोने पे सुहागा होगा, नहीं तो अगर ये आंकड़ा नहीं भी पार करता है तो भी आपको बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, आपको ये बात समझ लीजिए। अब जो भी पिछली बार सबसे ज़्यादा जो एक्यूरेट Exit Poll निकाल के दिया गया था वो दिया गया था न्यूज़ 24 बाई चाणक्य और इंडिया टुडे का एक्सिस माई इंडिया, इन दोनों पर रियलाई हमें करना है। तो थोड़ी देर में डेटा और अच्छी तरीके से आ जाएगा। अब आगे क्या वो समझ लो, जितने भाई लोग हैं, we are holding a special live session for three, four, fifth and six. आपको क्या करना है, जितने लोग को भी हमारे साथ जुड़ के काम करना है, स्पेशल लाइव सेशन है, एक एक चीज़ अपन डिकोड करेंगे। उनके लिए हमने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है धन का। You have to just open the account या एंजल का, जिसमें भी आपको सुटेबल लगे। पहले आप अकाउंट ओपन कर लो, आप हमें तुरंत अकाउंट जैसे ही आप क्लिक करके ओपन कर लो, आप अपना सारा डेटा सबमिट कर दो, आप तुरंत क्या करो, थर्ड तारीख को हमें मेल कर दो जब आपका एफ एन ओ ट्रेड पहला हो जाए। मेल एट कहाँ मेल करना है आपको, A double C O U two account at the rate I I T I N trader dot in, so that मैं आपकी मदद कर सकूं और लाइव में आपके साथ मैं आपको जूम सेशन पे जोड़ सकूं। Bye bye, have a great day. Comment जरूर करिएगा।